ओके, तो अब तुम सब ध्यान से सुनो। देखो आज का टॉपिक है Thermal Expansion. तो ये बेसिकली आपका चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम है thermal properties of matter. Topic chapter का नाम लिखो Thermal Properties of Matter। तो चैप्टर का नाम क्या है? Thermal Properties of Matter। और आज का जो अपना टॉपिक है वो टॉपिक है Thermal Expansion. देखो मैं एक बहुत अच्छा एनिमेशन लाया हूं तुम्हारे लिए कि Thermal Expansion होता क्यों है, है ना। तो तुम सब उस चीज को समझना कि आखिरकार Thermal Expansion क्यों होता है। फिर हम उसकी मैथमेटिक्स पे जाएंगे। बहुत आसान चैप्टर है, कोई इतना टफ चैप्टर नहीं है, तुम्हें बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। तो लिखो अपनी कॉपी में टॉपिक लिखो Thermal Expansion। और अब तुम सब इस एनिमेशन को ध्यान से देखो, सबको ये एनिमेशन दिख रहा है। देखो तो आपका जो सॉलिड होता है ना, कोई भी आपका सॉलिड या कोई भी स्टेट ऑफ मैटर, वो किससे बना होता है? एटम्स से। वो किससे बना होता है? एटम्स से। तो अगर आपका टेम्परेचर कम होता है तो आपके एटम धीरे-धीरे वाइब्रेट करते हैं। जैसे आप लेफ्ट हैंड साइड देखो, तो लेफ्ट हैंड साइड में देखो तो अगर आपका टेम्परेचर कम होता है तो आपके एटम धीरे-धीरे वाइब्रेट करते हैं। लेकिन अगर आपका टेम्परेचर आप बढ़ा दो, अगर आपका टेम्परेचर ज्यादा होता है तो आपके एटम्स तेज-तेज वाइब्रेट करते हैं। तो तुम ध्यान से देखो, at higher temperature they vibrate faster and take up more room, expand, but the particle themselves are still in the same size. तो पार्टिकल की साइज चेंज नहीं होती है, लेकिन पार्टिकल बहुत तेज तेज वाइब्रेट करते हैं, तेज तेज वाइब्रेट करते हैं, इसलिए वो दूर दूर हो जाते हैं, है ना। आप खुद सोचो, अगर दो चीजें टकराएगी एक दूसरे से तो एक दूसरे से दूर होगी कि नहीं होगी? तो टेम्परेचर बढ़ाने पे आपके एटम्स वाइब्रेट करते हैं, टकराते हैं और दूर दूर हो जाते हैं। इसलिए आपका क्या होता है, इसलिए होता है आपका Thermal Expansion. तो कोई तुम्हें पूछे कि what is the reason behind Thermal Expansion, तो as we increase in temperature atoms vibrate and they take up more space, है ना। अगर दो एटम वाइब्रेट नहीं कर रहे, शांत पड़े हुए हैं, तो वो तो इतनी स्पेस लेंगे। अगर मान लो कि दो एटम वाइब्रेट कर रहे हो, टकरा रहे हैं, तो वो ज्यादा जगह लेंगे। तो याद रखना, टेम्परेचर बढ़ाने पे आपके एटम वाइब्रेट करते हैं तो आपका जो मटेरियल है वो एक्सपांड कर जाता है। लिखो अपनी कॉपी में, with increase in temperature, with increase in temperature atoms vibrate faster, with increase in temperature atoms vibrate faster and they take up more space, और वो ज्यादा स्पेस लेते हैं, ज्यादा जगह घेरते हैं, है ना। तो लिख लो अपनी कॉपी में, इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो अब तक, इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। तो देखो यहां पे लिखा हुआ है कि all particles in a solid vibrate even when cold. तो देखो वाइब्रेशन तो हमेशा हो, हमेशा होता है, लेकिन टेम्परेचर कम होता है तो वाइब्रेशन कम होता है, टेम्परेचर ज्यादा होता है तो वाइब्रेशन ज्यादा होता है, ठीक है। इस कंसेप्ट को याद रखना। और फिर टॉप, किसी को इसमें डाउट है तो पूछ लो, किसी को इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो पहले। हर्ष, समझ में आया कि डाउट है?
Sir टेम्परेचर कांस्टेंट।
सर समझ आ गया।
हाँ किसी को पूछना है? आशीष, कोई पूछ रहे थे आप शायद?
सर कांस्टेंट टेम्परेचर पे।
नहीं कॉन्स्ट किसी भी टेम्परेचर पे तेरे एटम वाइब्रेट तो करेंगे ही है। तू टेम्परेचर घटाएगा तो वाइब्रेट धीरे होंगे, टेम्परेचर बढ़ाएगा तो वाइब्रेट तेज होंगे, बस। जैसे मान ले 20 डिग्री पे वाइब्रेशन कम है तो 40 डिग्री कर देगा तो वाइब्रेशन बढ़ जाएगा 60 डिग्री करेगा तो वाइब्रेशन और बढ़ जाएगा। तो जैसे जैसे तो टेम्परेचर कम करता जाएगा वाइब्रेशन धीरे होगा, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाता जाएगा तो वाइब्रेशन ज़्यादा होगा। ठीक है? तो अब तुम ध्यान से देखना और सबसे पहला टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, लिखो लीनियर एक्सपांशन। टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, linear expansion, linear expansion of solids. लिखो टॉपिक लिखो लीनियर एक्सपांशन ऑफ़ सॉलिड्स। तो पहले तुम इस टॉपिक को समझना, पहले आप समझना और फिर हम इसकी मैथमेटिक्स पाएँगे। सपोज़ करो कि आपके पास ये कोई रोड है और मान लो इस रोड की जो लेंथ है वो है एल और अभी आपका टेम्परेचर है टी वन। क्या टेम्परेचर है टी वन? और फिर आपने क्या किया, इस रोड को हिटअप किया। हिटअप किया मतलब गर्म किया। गर्म किया तो यार इसमें एटम्स वाइब्रेट करेंगे तो इसकी लेंथ बढ़ जाएगी। तो मान लो कि इसकी लेंथ बढ़, इसका टेम्परेचर हो गया टी टू और मान लो कि इसकी लेंथ है, इसकी लेंथ है वो बढ़ के हो गई एल डैश। कितनी लेंथ हो गई एल डैश। तो पहले इसकी लेंथ कितनी थी एल, अब कितनी हो गई एल डैश। क्यों? क्योंकि आपने टेम्परेचर बढ़ाया। तो T two is greater than T one. तो याद रखना यहाँ पे एल डैश का फॉर्मूला क्या होगा, L dash equal to L और ब्रैकेट में आएगा one plus alpha T two minus T one. ठीक है, लिखो अपनी कॉपी में। तो एल डैश का मतलब क्या है? एल डैश का मतलब है length at T two temperature, length at T two. L का मतलब क्या है कि टी वन टेम्परेचर पे कितनी लेंथ थी, length at T one. Alpha क्या है, लिखो अपनी कॉपी में। अल्फा है coefficient of linear expansion, coefficient of linear expansion. और इसकी जो एसआई यूनिट होती है वो होती है केल्विन इनवर्स। एसआई यूनिट क्या होती है? केल्विन इनवर्स। तो याद रखना, अगर आपके पास कोई रोड है जिसकी लेंथ है एल और टेम्परेचर टी वन पे उसकी लेंथ एल है, अगर आप उसको हीट करोगे, गर्म करोगे, तो आपके जो मॉलिक्यूल्स और एटम्स है वो वाइब्रेट करते हैं। वाइब्रेट करके क्या करते हैं, वो दूर दूर हो जाते हैं। तो मान लो कि किसी टेम्परेचर टी टू पे इसकी लेंथ हो गई एल डैश, मतलब इसकी लेंथ क्या हो गई बड़ी, L dash is greater than L. तो एल डैश कैसे निकालेंगे? तो L dash equal to L bracket में आएगा one plus alpha T two minus T one. T one मतलब शुरुआत वाला टेम्परेचर, टी टू मतलब बाद वाला टेम्परेचर, और अल्फा क्या होता है? कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपांशन, और इसकी यूनिट क्या होती है? केल्विन इनवर्स। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो, फिर मैं तुम्हें इसका एक न्यूमेरिकल खुद कराऊँगा, अगला न्यूमेरिकल तुम्हें खुद सॉल्व करना है। लिख लो अपनी कॉपी में।
लिख लो इसको, फिर मैं तुम्हें इसका एक क्वेश्चन करना सिखाता हूँ, तुम्हें समझ में आएगा अपने आप। एक बार लिख लो इसको, ठीक है। तो अब तुम ध्यान से देखो, इसका एक क्वेश्चन मैं तुम्हें सॉल्व करा रहा हूँ। तो क्वेश्चन क्या है अब तुम समझना। लिखो अपनी कॉपी में, length of a road is 20 centimetre at 20 degree Celsius. What will be its length? What will be its length? तो आपको बताना है what will be its length at 40 degree Celsius if alpha is 0.01 Kelvin inverse. तो देखो कैसे करेंगे। तो आपको लोअर टेम्परेचर 20 है, हायर टेम्परेचर 40 है, तो T1 कितना है 20 डिग्री, T2 कितना है 40 डिग्री। और लोअर टेम्परेचर पे आपकी लेंथ कितनी है 20 सेंटीमीटर, हायर टेम्परेचर पे आपको लेंथ निकालनी है, मतलब आपको L दे रखा है 20, आपको L डैश निकालना है, है ना। तो length of a road is 20 centimetre at 20 degree Celsius. तो T1 टेम्परेचर पे लेंथ कितनी है L, what will be its length at 40, तो T2 कितना है 40, तब आपको लेंथ निकालनी है। अल्फा कितना दे रखा है 0.01। तो ध्यान से देखो L डैश का फॉर्मूला क्या होता है, L dash equal to L one plus alpha T two minus T one, यही होता है इसका फॉर्मूला। इसका फॉर्मूला होता है L dash equal to L one plus alpha T two minus T one. तो एल कितना है 20, वन प्लस अल्फा कितना है 0.01 और T two minus T one कितना आ जाएगा 20। तो सॉल्व करो, देखो कितना आया, ये तो आपका नीचे 100 आ जाएगा, 25 जा 100 हो जाएगा। तो चेक करो ये कितना आएगा 20 और ब्रैकेट में आ जाएगा one plus one by five. तो इसको सॉल्व करो तो 20 प्लस ट्वेंटी बाय फाइव, देखो कितना आएगा ये, तो ये आ जाएगा तुम्हारा 24 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ध्यान से देखो 20 डिग्री पे इसकी लेंथ थी 20, 40 डिग्री पे कितनी हो गई 24। तो कौन सा फॉर्मूला यूज किया हमने, ये वाला फॉर्मूला लीनियर एक्सपांशन का। तो नई लेंथ इज इक्वल टू पुरानी लेंथ ब्रैकेट में वन प्लस अल्फा, आपका टेम्परेचर कितना चेंज हुआ, और अल्फा होता है आपका टेम्परेचर कोएफिशिएंट। तो ये फॉर्मूला तुम्हें याद रखना है। किसी को इस न्यूमेरिकल में कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, किसी को इस न्यूमेरिकल में कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो कि सर यहाँ पे आपने ये फॉर्मूला कैसे यूज किया, कोई डाउट है तो आप डेफिनेटली पूछो।
हर्ष, आशीष, प्रवीर, कोई डाउट है तो पूछो। वंश,
Sir clear.
Sir क्लियर है।
पक्का क्लियर है?
हाँ सर क्लियर है।
ओके क्लियर है तो अब तुम ध्यान से सुनो।
Yes sir.
एक एक है ना इसका एक आ, एक और फॉर्मूला मैं लिखवा रहा हूँ, फिर तुम्हें क्वेश्चन करना है। तो तुम्हें याद है अपना इक्वेशन क्या था? L dash equal to L one plus alpha T two minus T one. तो आप इस ब्रैकेट को ओपन करो, तो ओपन करोगे तो क्या आएगा? L dash equal to open करो तो एल प्लस क्या हो जाएगा? L alpha T two minus T one, यही होगा, कोई डाउट तो नहीं है। मैंने खाली ब्रैकेट को ओपन किया, देखो। अब आप इस एल को उधर लेके जाओ तो ये क्या हो जाएगा? L dash minus L equal to क्या बचेगा? L alpha T two minus T one. कोई डाउट तो नहीं? देखो ब्रैकेट ओपन किया, एल को उधर लिया, तो एल डैश माइनस एल का मतलब है कि आपकी लेंथ कितना चेंज हुई, डेल एल, और T two minus T one का मतलब है कि आपका टेम्परेचर कितना चेंज हुआ, डेल टी। तो डेल टी को नीचे लेके जाओ तो अपन क्या लिख सकते हैं? Del L upon del T equal to L alpha. और अगर इसको डिफरेंशिएशन फॉर्म में लिखें तो आप लिख सकते हो D L upon D T equal to L alpha. तो लिख लो अपनी कॉपी में, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला ये नीचे वाला भी लिख लो अपनी कॉपी में, D L upon D T equal to L alpha. ये थोड़ी देर के बाद वापस आएगा, तो इसको लिख लो अपनी कॉपी में कि D L upon D T कितना होता है, एल अल्फा। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो। क्या किया देखो, पहले ये फॉर्मूला लिखा, ब्रैकेट ओपन किया, तो एल को वन से मल्टीप्लाई किया तो एल आया, एल को उससे मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे एल आया, फिर एल को उधर लेके गया तो क्या आया, एल डैश माइनस एल, इधर क्या बचा, L alpha T two minus T one. तो एल डैश माइनस एल क्या है, change in length, T two minus T one क्या है, change in temperature. Del T को नीचे भेजा तो क्या बचा, del L upon del T L alpha. तो इसको अपन लिख सकते हैं D L upon D T, क्योंकि डेल एल का मतलब क्या होता है, change in length, D T का मतलब क्या होता है, चेंज इन टेम्परेचर। तो D L upon D T कितना आ गया आपका, एल अल्फा। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो। और कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। अब इस फॉर्मूले को यूज कैसे करें, हाँ पूछो।
सर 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 ये अल्फा क्या हमेशा कांस्टेंट ही रहेगा क्या?
देखे ना, अगर अपन जैसे अभी जैसे तुम्हारे तुम्हारे लेवल पे बात करूँ मैं, जैसे आप अपन अभी इलेवेंथ में ट्वेल्थ में है, जो भी है, जेई नहीं जो भी पढ़ रहे हो, तो अपने लेवल पे जनरली अल्फा कांस्टेंट होता है। लेकिन अगर अगर तुम्हें एग्जाम में दे रखा हो कि अल्फा तुम्हारा है टी के, अल्फा है T, alpha equal to T दे दिया, मान लो अल्फा टेम्परेचर पर डिपेंड कर रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, आप अल्फा की जगह टी लिखो, आप इंटीग्रेट करो, आपको आंसर मिल जाएगा, है ना। तो अल्फा डिपेंड करेगा कि नहीं करेगा ये तुम्हें क्वेश्चन से ही पता पड़ेगा। तो क्वेश्चन में अगर तुझे दे रखा है कि अल्फा तेरा 0.02 है, तो तेरे को सोचने की जरूरत ही नहीं है, कांस्टेंट है। लेकिन हाँ, मान लो तेरे को अल्फा दे रखा है T, alpha equal to T दे रखा है, टी मतलब टेम्परेचर, तो तेरे को अल्फा की जगह टी पुट करना है, डी टी को उधर लेके जा, टी डी टी का integration T square by two, तो वो डिपेंड करता है क्वेश्चन पे। लेकिन हाँ, जनरल क्वेश्चन में अल्फा कांस्टेंट ही होता है।
ओके सर
ठीक है? तो ए, एक क्वेश्चन है एक क्वेश्चन है जो मैं सॉल्व कर रहा हूँ तुम उस क्वेश्चन को समझना ठीक है?
ठीक है सर।
फिर अगला क्वेश्चन तुम्हें करना है। तो क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन क्या है? ध्यान से देखो। If length of a road is 20 centimeter and alpha is 0.03 Kelvin inverse, find change in length. आपको बताना है लेंथ कितना चेंज करेगी। If temperature is changed by if temperature is changed by 0.2 degree Celsius. तो अब तुम सब इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनो। ध्यान से समझो कि क्वेश्चन में क्या दे रखा है। तो क्वेश्चन में ये दे रखा है कि आपके पास एक रोड है। If length of a road is 20 centimetre तो आपको एल कितना दे रखा है? 20 सेंटीमीटर। अल्फ़ा कितना दे रखा है? अल्फ़ा आपको दे रखा है 0.03। फाइंड चेंज इन लेंथ, मतलब आपको निकालना है del L, change in length कितना होगा if temperature is changed by 0.2, और आपको डेल टी कितना दे रखा है? 0.2 डिग्री सेल्सियस। याद है मैंने लास्ट स्लाइड में तुम्हें एक इक्वेशन लिखवाई थी ये वाली, del L upon del T equal to L alpha. तो del L upon del T equal to L alpha. तो आप मुझे बताओ डेल एल किसके बराबर होगा? एल अल्फा डेल टी। तो एल कितना है देखो 20 है, अल्फा कितना है 0.03 है, चेंज इन टेम्परेचर कितना है 0.2 डिग्री है। ये आपका आंसर आ गया। किसमें आंसर आएगा? सेंटीमीटर में। क्यों? क्योंकि लेंथ भी आपने सेंटीमीटर में ली थी। इस तरीके से सॉल्व करते हैं। किसी को इसमें कुछ डाउट है तो आप पूछ सकते हो, किसी को इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो।
No sir, no.
तुम्हें समझ में आया क्वेश्चन करने कैसे? आशीष, तुम्हें क्वेश्चन पढ़ के पता पड़ना चाहिए कि मुझे सॉल्यूशन कैसे करना है। डाउट है तो आप पूछ सकते हो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो नेक्स्ट टॉपिक लिखो तुम। नेक्स्ट टॉपिक लिखो एरिया एक्सपांशन। नेक्स्ट टॉपिक लिखो आप एरिया एक्सपांशन। और अब तुम एक चीज ध्यान से सुनना। सपोज करो कि ये कोई प्लेट है जिसका T1 temperature पे एरिया है ए। अब मान लो कि आप इस प्लेट को हीट कर हीट करो हीट करो मतलब आप इसको गर्म करो, तो गर्म करने पे चीजें वाइब्रेट करती है। तो अगर लेंथ है तो लेंथ बढ़ेगी, एरिया है तो एरिया बढ़ेगा। और मान लो कि इसका एरिया बढ़ के हो गया ए डैश और टेम्परेचर कितना है? टी टू आपको दे रखा है T two greater than T one तो याद रखना यहाँ पे क्या फॉर्मूला आएगा? सेम वैसे ही फॉर्मूला है। A dash equal to A one plus लेकिन यहाँ पे आएगा beta T two minus T one और ये बीटा होता है coefficient of area expansion coefficient of area expansion और इसकी यूनिट भी कितनी होती है? वही केल्विन इनवर्स लिख लो अपनी कॉपी में। सेम फॉर्मूला है, बस लेंथ की जगह एरिया आ गया, क्योंकि यहाँ पे प्लेट है तो प्लेट की तो लेंथ नहीं बढ़ेगी, प्लेट का तो क्या बढ़ेगा? एरिया बढ़ेगा। और बाकी अल्फ़ा की जगह बीटा आ गया। बीटा क्या है? कोएफिशिएंट ऑफ़ एरिया एक्सपांशन लिख लो अपनी कॉपी में। लिख लो। और फिर एक क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है। इसको लिख लो, फिर इसका क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है। लिख लो इसको। क्वेश्चन मैं नहीं कराऊँगा, क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है। लिख लिया? हर्ष, लिख लिया?
Yes sir.
देखो ये लिख लिया हो तो इसका भी वो वाला फॉर्म में अभी तो अभी तुम्हें लिखवा देता हूँ, देखो। A dash equal to A और ब्रैकेट में क्या था? One plus beta T two minus T one तो आप इस ब्रैकेट को ओपन करो तो A dash equal to A A A तो ओपन है ए आ जाएगा। A plus A beta T two minus T one फिर आप ए को उधर लेके जाओ तो ये हो जाएगा ए डैश माइनस ए इधर क्या बचेगा? A beta T two minus T one और ए डैश माइनस ए का मतलब क्या है? Change in area del A और यहाँ पे A beta T two minus T one क्या है? चेंज इन टेम्परेचर तो उसको नीचे लेके जाओ तो del A upon del T कितना आया आपका? ए बीटा यहाँ के अपन इसका डिफरेंशियल फॉर्म लिखें तो D A upon D T किसके बराबर आया? ए बीटा के बराबर। लिख लो अपनी कॉपी में। ये फॉर्म लिख लो, इसको बोलते हैं डिफरेंशियल फॉर्म लेकिन तुम्हारे मैक्सिमम क्वेश्चन इस ऊपर वाले फॉर्मूले सॉल्व हो जाएँगे। अगर आ जाए तो आप नीचे वाला फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते हो। कैसा क्वेश्चन आता है? मैंने तुम्हें थोड़ी देर पहले बताया था। एक बार लिख लो इसको। लिख लो इसको। और फिर अपन न्यूमेरिकल तुम ही करोगे। इसका मैं नहीं करूँगा। लिख लो इसको। लिख लो।
और कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। तो अगर आपके पास कोई रोड है, कोई कोई लंबी लंबी रोड है तो रोड का टेम्परेचर बढ़ाओगे तो उसकी लेंथ बढ़ेगी। अगर कोई प्लेट है तो उसका एरिया बढ़ेगा। तो कितना एरिया बढ़ेगा अपने को कैसे पता पड़ता है? इस ऊपर वाले फॉर्मूले से पता पड़ता है, इससे। ठीक है? तो अब एक क्वेश्चन तुम लोगों को सॉल्व करना है, मैं क्वेश्चन दे रहा हूं तुम्हें करने के लिए। ठीक है, मैं नेक्स्ट स्लाइड पे जा रहा हूं, कोई डाउट है इसमें तो पूछ लो आप। कोई डाउट है तो पूछो।
No sir.
ठीक है, एक क्वेश्चन तुम सॉल्व करो।
नहीं सर क्लियर है।
तो क्वेश्चन है ये कि आपके पास एक प्लेट है जो है चार सेंटीमीटर इंटू चार सेंटीमीटर की, और अभी आपका जो टेम्परेचर है वो आपको दे रखा है दस डिग्री सेल्सियस, है ना। और आपको बताना है कि अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा के बीस डिग्री सेल्सियस कर दूं, कितना? Twenty degree Celsius, sorry twenty degree, तो आपको बताना है कि इसका फाइनल एरिया कितना होगा इस प्लेट का। आपको बताना है कि इसका फाइनल एरिया कितना होगा, और आपको बीटा दे रखा है zero point zero zero one kelvin inverse. Solve करो, क्या आएगा इसका आंसर। आपको शुरुआत का एरिया आप निकाल लेना, स्क्वायर प्लेट है, स्क्वायर का एरिया कितना होता है? लेंथ इंटू ब्रेड्थ। फिर मैंने इसका टेम्परेचर बढ़ा के कर दिया बीस, कितना कर दिया? बीस डिग्री। तो एक बात तो पक्की इसका एरिया बढ़ेगा, तो आपको बताना है कि इसका फाइनल एरिया कितना होगा, और बीटा आपको दे रखा है zero point zero zero one kelvin inverse. Solve करो, क्या आएगा इसका आंसर। चेक करो, चेक करो क्या आएगा इसका आंसर, कितना आएगा इसका आंसर सोचो। ए डैश आपको निकालना है, ए मतलब पहले क्या एरिया था, तो फोर फोर जा पहले कितना एरिया था? सोलह। अब वन प्लस बीटा, बीटा कितना है? Zero point zero zero one into change in temperature कितना है? दस। तो सॉल्व करो, देखो कितना आएगा। ये तो नीचे आपका थाउजेंड आ जाएगा, तो एक जीरो से एक जीरो गया। अब इसको ब्रैकेट को ओपन करो तो sixteen plus sixteen upon hundred इतना ही आएगा। Sixteen plus sixteen upon hundred, तो ये हो जाएगा sixteen point one six centimetre square.
कोई डाउट है तो पूछ सकते हो। तुम कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो पीछे की मैं ऐसी बस तुम्हारा वेट कर रहा हूँ कि तुम कर रहे हो। तुम करोगे तो तुम्हें समझ में आएगा, वरना तुम्हें कुछ समझ में नहीं आएगा। तो अगर कोई लेंथ है, उसको गर्म करते हो तो उसकी लेंथ बढ़ती है। कोई प्लेट है, उसको गर्म करते हो तो उसका एरिया बढ़ता है। लेंथ के केस में अल्फ़ा लिखते हैं coefficient of linear expansion area के केस में बीटा लिखते हैं कोएफिशिएंट ऑफ़ एरिया एक्सपांशन दोनों की एसआई यूनिट सेम होती है केल्विन इनवर्स कोई डाउट है इसमें तो पूछो। प्रवीर, कोई डाउट है? आशीष, कोई डाउट है? ऋषिता, हेतल, कोई डाउट है? देवेश तो पूछो।
No sir.
Sir एक चीज पूछनी थी।
हाँ हाँ।
अ, सर जैसे एक हॉलो रिंग है मतलब जो वेडिंग रिंग्स टाइप जो होती है।
हाँ मैं आ रहा हूँ, उस पर मैं आ रहा हूँ, उस पर मैं आ रहा हूँ। तो इस इस क्वेश्चन में कोई डाउट है तो पूछो।
अच्छा ओके। नहीं इस क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं है सर इजी है।
ओके देखो कोई डाउट नहीं है तो अब एक चीज़ तुम याद रखना। टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में यूनिफॉर्मिटी यूनिफॉर्मिटी इन एक्सपांशन तो आपके एक्सपांशन में यूनिफॉर्मिटी होती है। इसका मतलब क्या है कि अगर मान लो कोई स्क्वायर है है ना? अगर मान लो कोई स्क्वायर है, अगर आप उसको गर्म करोगे ना, अगर मान लो पहले टेम्परेचर टी है, अगर आप उसको गर्म करोगे, हीट करोगे, तो भी वो स्क्वायर ही रहेगा। मतलब उसका एरिया बढ़ेगा, मैं मानता हूँ, लेकिन तो भी क्या रहेगा, वो स्क्वायर ही रहेगा, ये नहीं कि वो रेक्टेंगल बन जाएगा। तो मान लो बाद में टेम्परेचर टी डैश है, तो T dash will be greater than T, तो भी क्या रहेगा, वो स्क्वायर ही रहेगा, है ना। और मान लो सपोज़ करो कि आपके पास कोई रेक्टेंगल है, एक सेकेंड, मान लो कि आपके पास कोई स्क्वायर है, ठीक है, आपके पास क्या है, कोई स्क्वायर है, और स्क्वायर के बीच में मान लो एक सर्कुलर होल है, मान लो आपका होलो है, सर्कुलर होल है, यहाँ पे आपका स्क्वायर है, ठीक है, और मान लो अभी टेम्परेचर टी है, अगर आप इसको हीट अप करोगे ना, अगर आप इसको गर्म करोगे तो भी ये स्क्वायर ही रहेगा, और आपका अंदर एक्चुअली यहाँ पे एकदम सेंटर पे आपका अंदर जो सर्कल है वो भी आपका एक्सपांड करेगा। ये नहीं कि तुम ये सोच रहे हो कि सर ये स्क्वायर का एरिया तो बढ़ेगा, सर्कल नहीं, आपका ये जो सर्कल है इसका एरिया भी बढ़ जाएगा और आपका स्क्वायर का एरिया भी बढ़ जाएगा। ओके, एक्सपांशन सबका होता है, अगर बीच में कोई छेद है तो वो छेद भी बड़ा होगा, याद रखना, है ना। तो ये स्क्वायर स्क्वायर ही रहेगा और बीच का जो गोला है वो और बड़ा हो जाएगा, ये याद रखना, है ना। तो कोई तुम्हें पूछे कि अगर मान लो कोई बॉडी है उसके बीच में होल है, तो गर्म करने पे वो बॉडी की साइज़ तो बढ़ेगी, तो क्या होल की साइज़ भी बढ़ेगी? हाँ बढ़ेगी, ये नहीं कि साइज़ घटेगी। तो यूनिफॉर्मिटी रहती है, इसको याद रखना अपनी दिमाग में, है ना। तो चाहो तो इसको बना लो ताकि तुम्हें याद रहेगा।
बना लो और इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। तो कोई स्क्वायर है तो स्क्वायर रहेगा, रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल रहेगा, गोला है तो गोला रहेगा। अगर मान लो कोई एरिया है, उसके बीच में एक छेद है, उसको गर्म करोगे, है ना, तो वो छेद भी बड़ा होगा। ये नहीं कि छेद छोटा हो जाएगा, आपका छेद भी क्या होगा, आपका छेद भी बड़ा होगा। ठीक है, नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में, तीसरा टॉपिक लिखो, वॉल्यूम एक्सपांशन। तीसरा टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, वॉल्यूम एक्सपांशन। अब इसका मतलब क्या है, ध्यान से देखो। मान लो कि ये कोई बॉडी है जिसका वॉल्यूम है वी, टेम्परेचर टी पे, तो अगर आप इसका टेम्परेचर बढ़ाओगे, मान लो T dash greater than T, तो होगा क्या, इसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा। मान लो इसका वॉल्यूम हो गया we dash, तो we dash का फॉर्मूला होता है V dash equal to V one plus gamma T two minus T one. याद रखना यहाँ पे गामा मतलब होता है coefficient of volume expansion, coefficient of volume expansion. इसकी भी एसआई यूनिट कितनी होती है, same kelvin inverse. V dash equal to V one plus gamma T two minus T one. Same अगर आप इस ब्रैकेट को ओपन करोगे तो आएगा V dash equal to V plus V gamma T two minus T one. और जैसे पहले हम लोगों ने एक्सपांड किया था और सॉल्व किया था, तो इसको उधर लेके जाओ तो इधर हो जाएगा डेल we और इधर बचेगा we gamma del T. तो यहाँ पे क्या इक्वेशन आएगी, same del V upon del T equal to क्या आ जाएगी तुम्हारी we gamma. लिख लो अपनी कॉपी में। और याद रखना ये टी यहाँ पे टेम्परेचर है, टाइम नहीं है। हाँ ऋषिता, यूनिफॉर्मिटी सब केस में रहती है, यूनिफॉर्मिटी सब केस में रहती है। अगर मान लो कि ये कोई स्फीयर है, इसमें कोई छोटा सा छेद है, अगर इसको गर्म करोगे तो आपका स्फीयर भी बड़ा होगा, अंदर वो जो होल है वो भी बड़ा हो जाएगा। लिख लो अपनी कॉपी में ये फॉर्मूला, सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। गामा होता है आपका कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपांशन, लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो। और फिर अपन अल्फा बीटा गामा में क्या रिलेशन है फिर अपन वो निकालेंगे। लिख लो, इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो।
Um, नहीं सर क्लियर है।
क्लियर है हर्ष, प्रवीर, कोई डाउट है तो पूछो, आशीष, कोई डाउट है तो तुम पूछ सकते हो। पर देखो, वो पहले दोनों करा दिए, इसलिए मैंने इसको वैसा का वैसा लिख लिया, है ना? ये फॉर्मूला कहाँ से आया? ये फॉर्मूला इस फॉर्मूले से आया है। तो एग्ज़ाम में अगर इसका डेरिवेशन आ जाए तो तुम ऐसे ओपन करके यहाँ से डिराइव कर सकते हो, है ना? ठीक है, देखो अब हम क्या करते हैं, अल्फ़ा, बीटा और गामा में क्या रिलेशन है वो निकालेंगे। किसी को इस टॉपिक में कुछ पूछना है तो अभी तक पूछ लो तीनों एक्सपांशन में। ओके, कोई डाउट नहीं है तो अब तुम सब ध्यान से देखो, सब समझना। तो लिखो अपनी कॉपी में रिलेशन बिटवीन, टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, relation between alpha and beta. देखो कैसे निकालूँगा, तुम सब ध्यान से देखना। तुम्हें याद है अगर कोई रोड है जिसकी लेंथ है एल, तो उसके लिए याद है क्या इक्वेशन आई थी? D L upon D T equal to L alpha. भूल तो नहीं गए? याद है ये इक्वेशन मैंने थोड़ी देर डिराइव कराई। और मान लो कि कोई प्लेट है जिसका साइड लेंथ है एल, तो याद है इसके लिए क्या इक्वेशन आई थी? D A upon D T equal to A beta. भूल तो नहीं गए? अपन ने थोड़ी देर पहले ये दोनों इक्वेशन डिराइव करी है, equation number one, equation number two. कोई डाउट है इसमें तो पूछो कि सर हमने नहीं करी है, कराई तो है मैंने, पर तुम्हें डाउट है तो पूछो कि सर इसमें कोई डाउट है, मैंने तुम्हें दोनों कराई है, D L upon D T L alpha, D A upon D T A beta. कोई डाउट तो नहीं है इसमें?
नहीं सर क्लियर है।
No sir.
तो देखो ये जो प्लेट है, आप मुझे बताओ कि इस प्लेट का एरिया कितना होगा? एल स्क्वायर होगा कि नहीं होगा? प्रवीर, ऋषिता, हेतल, इतना ही होगा इसका। ये जो प्लेट है इसकी लेंथ भी एल है, ब्रेड्थ भी एल है, इसका एरिया एल स्क्वायर होगा, है ना? तो अब तुम ध्यान से देखना, मैं दोनों तरफ़ टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहा हूँ। तो ए का तो हो जाएगा D A upon D T, किसके रेस्पेक्ट में? टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में। अपन करते हैं एल स्क्वायर का, याद है कैसे करते हैं डिफरेंशिएशन? जो पावर है उसको आगे बुला लो और पावर है उसमें से एक घटा दो, तो टू आगे आया, ऊपर आया टू माइनस वन, और यहाँ पे एल का कितना होगा? D L upon D T. तुम भूल तो नहीं गए? पहले एल स्क्वायर का किया, फिर एल का किया, और D A upon D T क्या है आप मुझे बताओ। D A upon D T क्या है? ए बीटा, ए मतलब क्या है? L square. D A upon D T क्या है? ए बीटा, तो एल स्क्वायर, और इधर आ जाएगा टू एल, और D L by D T क्या है? एल अल्फा, तो इधर आ जाएगा एल अल्फा। तो आपका एल स्क्वायर से एल स्क्वायर गया, तो आपकी इक्वेशन क्या बनी? Beta equal to two alpha. लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस में, जहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको क्वेश्चन में बीटा दे रखा है तो आप अल्फा ऐसे निकाल सकते हो, अल्फा दे रखा है तो आप बीटा निकाल सकते हो। बीटा क्या होता है? टू अल्फा। कैसे क्या देखो मैंने डीएल अपॉन डी टी लिखा मैंने L alpha, D A upon D T होता है ए बीटा तो ए होता है इस प्लेट का एरिया कितना है? एल स्क्वायर तो मैंने दोनों तरफ़ टेम्परेचर के थोड़ा डिफ्रेंशिएट किया। तो ए का तो D A by D T हो गया एल स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू एल एल का D L by D T फिर D A by D T की वैल्यू तो मैंने यहाँ से लेके आया ऊपर से, और D L by D T की वैल्यू यहाँ से लेके आया। और एरिया की जगह मैंने एल स्क्वायर पुट कर दिया तो आपका क्या आया? Beta equal to two alpha लिख लो अपनी कॉपी में। लिख लो, और इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। इसमें कोई भी डाउट है तो तुम पूछ सकते हो कि सर इसमें ये डाउट आ रहा है, आपने कैसे किया, हमें बिल्कुल समझ में नहीं आया। डाउट है तो आपको पूछना पड़ेगा यार। कोई भी डाउट है किसी को?
नहीं सर इजी है।
हर्ष क्लियर है कि डाउट है?
Yes sir.
वंश डाउट है कोई कि समझ में आ गया?
सर समझ आ गया।
ओके ओके ठीक है। तो अब तुम मेरे लिए, तुम्हारे पास एक असाइनमेंट है। तुम्हें असाइनमेंट क्या है? तुम्हें क्या प्रूव करना है? Prove that gamma equal to three alpha ये तुम मुझे करके बताओगे। कैसे करना? सेम ऐसे ही करना। आप एक तो लेंथ ले लेना, इसके लिए क्या इक्वेशन लिखना? D L by D T equal to L alpha और सेकंड केस में आप क्या करना है? क्यूब लेना। क्या लेना? आप एक क्यूब लेना और इस क्यूब की साइड लेंथ लेना एल तो इसका वॉल्यूम क्या होगा? एल क्यूब तो इसके लिए क्या इक्वेशन आ जाएगी? D V by D T equal to gamma V तो इन दोनों इक्वेशन को यूज़ करके तुम्हें प्रूव करना है कि गामा क्या होता है थ्री अल्फ़ा तुम करना और नहीं आए तो मुझसे नेक्स्ट क्लास में पूछना कि ये कैसे होता है। पर एक बार ट्राई करना और हो जाए तो मुझे फ़ोटो खींच के भेजना, है ना? Prove that gamma is equal to three alpha तो याद रखना अल्फ़ा बीटा गामा में क्या रिलेशन होता है तुम्हें याद रखना है। तो बीटा होता है टू अल्फ़ा गामा होता है थ्री अल्फ़ा है ना? इसको लिख लो, ये असाइनमेंट है तुम्हारे लिए, तुम्हें प्रूव करना है ये। लिख लो इसको अपनी कॉपी में। और इसमें कोई डाउट है तब आप पूछ सकते हो। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो कि ये क्वेश्चन ये कैसे कैसे करना है तुम्हें ट्राई करना है, ठीक है? अच्छा कोई डाउट नहीं है तो अब तुम सब ध्यान से देखो। तो टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में Thermal Stress एक टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में Thermal Stress अब Thermal Stress क्या होता है? तो पहले तुम एक चीज़ समझना। देखो सपोज़ करो कि जब तुम छोटे थे तो तुम इस तरीके से थे। मान लो तुम्हारी हाइट थी 10 सेंटीमीटर। अब मान लो कि मैं तुम्हारे ऊपर भी एक दीवार लगा दूँ, नीचे भी एक दीवार लगा दूँ, लेकिन जैसे जैसे तुम्हारी एज बढ़ेगी तुम्हारी हाइट तो बढ़ेगी, लेकिन क्या तुम्हारी हाइट बढ़ पाएगी? अगर मान लो मैं तुम्हारे ऊपर भी दीवार रख दूँ और नीचे भी, नहीं बढ़ पाएगी। तुम्हारी हाइट बढ़ना चाहती है लेकिन बढ़ तो पाएगी नहीं, क्योंकि ऊपर से भी तुम्हें फिक्स कर रखा है, नीचे से भी तुम्हें फिक्स कर रखा है। तो तुम्हें क्या लगेगा? तुम्हें यही लगेगा ना कि कोई तुम्हें दबा रहा है। तुम्हें ये लगेगा कि नहीं लगेगा कि कोई तुम्हें कंप्रेस कर रहा है, क्योंकि तुम्हारी हाइट तो बढ़ नहीं पाएगी, क्योंकि ऊपर भी दीवार है, नीचे भी दीवार है, है ना। तो तुम्हें क्या लगेगा? कोई तुम्हें कंप्रेस कर रहा है, है ना। तो याद रखना, अगर मान लो कि तुम दो दीवार ले लो, दो दीवार ले लो और मान लो दीवार के बीच में आप एक रोड लगा दो, इस रोड की लेंथ है एल, और अगर तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे तो इस रोड की लेंथ बढ़ना चाहेगी, लेकिन क्या बढ़ पाएगी? नहीं, क्योंकि दोनों तरफ दीवार है। तो इस रोड को क्या लगेगा? कोई इसको कंप्रेस कर रहा है। तो इसके अंदर क्या क्रिएट होता है? याद है? कंप्रेसिव स्ट्रेस। याद है? अगर तुम दोनों तरफ से कंप्रेस करो तो इसके अंदर क्या क्रिएट होगा? कंप्रेसिव स्ट्रेस। तो लिखो अपनी कॉपी में, Thermal Stress के अंदर लाइन लिखो, Thermal Stress के अंदर लाइन लिखो कि when a road, when a road is binded between two boundaries, when a road is bounded between two boundaries and temperature is increased, and temperature is increased, then it will be in compressive stress, then it will be in compressive stress. और अब उसका स्ट्रेस होगा कितना? देखो अब हम वो निकालेंगे। तो मान लो एल इसकी लेंथ है, ए इसका एरिया है, और मान लो डेल टी आपको दे रखा है चेंज इन टेम्परेचर। मान लो आपने टेम्परेचर कितना बढ़ाया, डेल टी। तो याद है एक इक्वेशन कौन सी थी अपनी? D L upon D T equal to L alpha थी ये इक्वेशन, भूल तो नहीं गए? तो अपन क्या करते हैं, एल को नीचे लेके आ जाते हैं, अल्फा डी टी उधर चला जाएगा। कोई डाउट तो नहीं है? D L upon L equal to alpha D T. और मान लो आपको वाई दे रखा है यंग्स मॉडुलस, आपको वाई इसका क्या दे रखा है, आपको इसका यंग्स मॉडुलस दे रखा है वाई। तो अगर तुम नहीं भूले हो तो मैं तुम्हें बता दूँ स्ट्रेस इक्वल टू क्या होता है, यंग्स मॉडुलस इंटू स्ट्रेन होता है। स्ट्रेस क्या होगा, force upon area, Young's modulus Y, और स्ट्रेन क्या होगा, change in length upon original length. तो आप मुझे बताओ डी एल अपॉन एल की जगह अपन क्या पुट कर सकते हैं, force upon area equal to Y alpha D T लिख सकते हैं, वाई अल्फा डी टी। यहाँ पे डेल टी लिखा हुआ है तो कोई नहीं, आप इसको डेल टी लिख दो।
Y alpha del T तो आपका फोर्स कितना आ जाएगा? ए इस ए को उधर लेके जाओ तो आपका फोर्स कितना आ जाएगा? A Y alpha del T तो ये आपका फोर्स है और ये आपका स्ट्रेस है। ये आपका स्ट्रेस है और फोर्स पूछा जाए तो ये आपका फोर्स है। लिख लो अपनी कॉपी में। और कोई डाउट है इसमें तो पूछ सकते हो। तो कोई तुम्हें पूछे कि किसी बॉडी पे जो Thermal Stress होता है वो किस पर डिपेंड करता है? यंग्स मॉडुलस पे, कोएफिशिएंट ऑफ एक्सपांशन पे, और तीसरा आपने कितना टेम्परेचर बढ़ाया उस पे, डेल टी। ये तीसरा क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है डेल टी। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो Thermal Stress का फॉर्मूला। तुम चाहो तो इसको डी टी भी लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अपन डी टी लिख देते हैं क्योंकि आप शुरू से डी लिख रहे हो तो यहाँ पे डी टी आ जाएगा। लिख लो। तो Thermal Stress किस पर डिपेंड करता है? यंग्स मॉडुलस पे, अल्फा पे और चेंज इन टेम्परेचर पे।
सहायता के लिए कृपया अमेज़न वेबसाइट पर सहायता पृष्ठों पर जाएँ।
लिख लो। और कुछ पूछना है इसमें तो पूछो Thermal Stress में। तो Thermal Stress का मतलब क्या है? आपने किसी बॉडी को दोनों तरफ बाँध दिया, इसकी लेंथ तो बढ़ नहीं सकती। अब अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो इसकी लेंथ बढ़ना चाहेगी, पर बढ़ तो नहीं पाएगी। तो इस पे क्या लगेगा? इस पे लगेगा कंप्रेसिव स्ट्रेस। इसको लगेगा दोनों तरफ से कोई इसको कंप्रेस कर रहा है, तो अपने को वो स्ट्रेस निकालना है। तो एक तो ये वाली इक्वेशन है जो अपन ने पहले डिराइव करी, तो मैंने एल को नीचे लेके गया, डी टी को उधर लेके गया, तो डी एल अपॉन एल आ गया। डी एल अपॉन एल का मतलब है कि इसमें कितना स्ट्रेन हो सकता है, पर हो तो नहीं पाएगा, पर डी एल अपॉन एल का मतलब क्या है कि कितना लेंथ बढ़ सकता है इसका। और फिर अपन ने हुक्स लॉ पुट किया, stress equal to Young's modulus into strain. Strain क्या होता है? डी एल अपॉन एल, उसकी जगह अपन ने क्या पुट कर दिया? अल्फा डेल टी। तो ये आ गया तुम्हारा Thermal Stress। किसी को अब इस टॉपिक में कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। इस टॉपिक में कोई भी डाउट है तो आप क्लियर कर सकते हो। आशीष कोई डाउट है, प्रवीर कोई डाउट है, हेतल, वंश कोई डाउट है तो पूछो। मैं तुम्हें इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है Thermal Stress किस पर डिपेंड करता है तो तुम्हें फॉर्मूला पता होना चाहिए। न्यूमेरिकल आता है तो बस वैल्यू पुट करनी है, कुछ नहीं करना है इसमें। इसके न्यूमेरिकल मैं तुम्हें शीट में भेजूँगा, है ना, तुम शीट सॉल्व करना तुम्हें समझ में आ जाएँगे एक्सपांशन की शीट। और कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो एक मैंने तुम्हें असाइनमेंट दिया है, एक मैं तुम्हें शीट भेज दूँगा इसकी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसी को आगे बढ़ाएँगे, मतलब चैप्टर में specific heat capacity, molar heat capacity वो सब करेंगे। आसान चैप्टर है, स्कोरिंग है, ठीक है। चलो ओके यार,
सर एक मिनट फॉर्मूला लिख लें।
हाँ लिख लो लिख लो लिख लो।
और ऋषिता, हेतल, देवांश, तुम सबकी शाम को क्लास है ना? Seven thirty.
Okay sir. Sir ये जो टी है वो टी फाइनल है क्या?
कौन सा टी?
आ, वो F equals to A by alpha T.
T नहीं है वो डी टी है, चेंज इन टेम्परेचर।
अच्छा अच्छा ओके ओके सर।
ओके बाय यार।